Hello everyone, you are welcome in my YouTube channel latestrecipes@sonam. मेरे पास में थोड़े से समा के चावल रखे हुए थे और आज मेरा कुछ हल्का मीठा खाने का मन भी कर रहा था, तो मैं बनाने जा रही हूँ समा के चावल की खीर, जो कि बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाती है और ये बहुत टेस्टी भी लगती है। आप भी इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हो और इस खीर को आप व्रत में भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो चलिए चलते हैं रेसिपी की ओर। यहाँ पे हमने ले लिए थे आधा कटोरी समा के चावल। इनको मैंने सबसे पहले अच्छी तरह से धो लिया था और उसके बाद में साफ पानी में 10 मिनट के लिए भिगो दिया था। समा के चावल कुछ इस तरह के होते हैं। ये स्पेशली व्रत के लिए बनाए जाते हैं, बट आप इसको घर में नॉर्मल बिना व्रत के भी इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ पे मैंने इसमें लिया है तीन चौथाई कटोरी चीनी। जितना मैंने समा के चावल लिए थे उतनी ही मैंने चीनी ली है। इतनी चीनी लेने से खीर ना तो बहुत ज़्यादा मीठी बनेगी और ना फीकी रहेगी। तो सबसे पहले हम जिस बर्तन में खीर बनाएंगे उसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी, और जब ये पानी अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा इसमें हम डाल देंगे एक लीटर दूध। पानी हम इसलिए डालते हैं क्योंकि दूध गाढ़ा है और वो तले में चिपकेगा नहीं, लेकिन जब पानी में उबाल आ जाए तभी दूध को डालें। अगर आप ठंडे पानी में दूध को डाल देंगे तो भी दूध जम जाएगा। जैसे ही दूध में उबाल आ जाएगी इसे हम चम्मच से मिक्स कर देंगे और गैस का फ्लेम थोड़ा सा मीडियम कर देंगे। दो मिनट तक हम दूध को चलाएंगे जिससे कि मलाई और दूध आपस में मिल जाएं। और उबाल आने पर जो हमने समा के चावल भिगो रखे थे उन्हें हम थोड़ा-थोड़ा करते हुए दूध में डाल देंगे। एक साथ हम इन चावलों को खीर में नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा करते हुए डालेंगे। चावलों को डालने के बाद में हम दूध को लगातार पाँच मिनट तक चलाते रहेंगे जिससे कि चावल बर्तन के तले में जमे नहीं। दो मिनट बाद में चावल हल पाँच मिनट के बाद में चावल हल्के से फूल जाते हैं जिससे कि ये तले में नहीं चिपकते हैं। अब हम लो फ्लेम पे पंद्रह मिनट तक इसी तरह से दूध और चावलों को पकने देते हैं। तब तक हम कुछ ड्राई फ्रूट्स जो हम खीर में डालेंगे उनको कट कर लेंगे। और देखिए पंद्रह मिनट बाद में चावल अच्छी तरह से फूल गए हैं और खीर हमारी थोड़ी सी गाढ़ी हो गई है। अब हम इसमें डाल देंगे कटे हुए काजू, किशमिश और साथ ही हम यहाँ पे डाल देंगे तीन से चार इलायची का पाउडर। इन्हें हम मिक्स करेंगे और दो मिनट तक ऐसे ही चलाते रहेंगे, इससे कि ड्राई फ्रूट्स की खुशबू खीर में आ जाएगी। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसमें डाल देंगे चीनी।
चीनी हम गैस का फ्लेम ऑफ करके ही डालेंगे, वरना दूध चीनी से फट सकता है। चीनी डालने के बाद हम तीन चार बार चम्मच से खीर को चला देंगे और फिर हम इसको ढककर करीब 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे, जिससे कि चीनी खीर में अच्छी तरह से घुल जाए। 10 मिनट हो गए हैं, चीनी अच्छी तरह से खीर में मिक्स हो गई है। अब हम गर्मा गर्म खीर को सर्व करेंगे। आप यहाँ पे मखाना भी खीर में यूज कर सकते हो, क्योंकि इन्हें व्रत में भी खा सकते हैं और नॉर्मली भी खा सकते हैं। मखाना से खीर का टेस्ट और बढ़ जाता है। ये हमारी समा के चावल की फटाफट झटपट से बनने वाली खीर तैयार हो गई है। इसे हम ड्राई फ्रूट्स के साथ में सर्व करेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही latestrecipes@sonam channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ।